Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आपको टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने सबसे पहले टिप्स की तरफ, जो है शूज़ वगैरह को लेकर। फ्रेंड्स, अक्सर जो हम नए शूज़ लाते हैं या कभी-कभी हम बहुत शौक से अपने लिए शूज़ सैंडल लेकर आते हैं, बट क्या होता है ना, वो पीछे से हमें बहुत ज़्यादा कट मतलब काटता है। बहुत सारे लोगों के साथ ये परेशानी होती है, मेरे साथ भी बहुत होती थी। तो ये जो पीछे का पोर्शन है फ्रेंड्स, अगर नए सैंडल या जूते हैं ना, तो कभी-कभी क्या होता है, यहाँ पे कट जाता है और कटने से क्या होता है, बहुत ज़्यादा खून वगैरह निकल जाता है, कभी-कभी तो पक भी जाता है। और इससे क्या होता है, फिर हम अपनी मनपसंद सैंडल या जूती हम नहीं पहन पाते हैं। तो इसके लिए मैं आज बहुत अच्छा आपके साथ एक हैक शेयर करूँगी फ्रेंड्स, जो रियली बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। और इससे आप क्या होगा, आप अपनी जो सैंडल्स है, कोई भी सैंडल हो, आप उसे वेयर कर पाओगे। तो ये प्रॉब्लम किस किस के साथ होती है फ्रेंड्स, ज़रूर मेरे साथ शेयर करिएगा। बच्चों के साथ भी ये प्रॉब्लम होती है, कई बार उनके भी शूज़ वगैरह से उनके जो पीछे के पैर का है पोर्शन वो कट हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम का मैं अच्छा सोल्यूशन लेकर आई हूँ, तो आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बताती हूँ मैं इसके लिए क्या हैक लेकर आई हूँ। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो पैड होता है, कोई भी पैड हो जो हम यूज़ करते हैं ना, तो उसको क्या करना है, हमें जो भी सैंडल्स हमारी हैं उसमें आपको इस तरीके से डाल के सेट कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से जब आप सेट कर दोगे ना अच्छी तरीके से, एकदम पूरा कवर कर लोगे, उसके बाद जब आप इसे पहनोगे ना फ्रेंड्स, एक तो आपको बहुत कंफर्टेबल लगेगा, पैरों में आपके पसीना नहीं होगा। दूसरा सबसे मेन रीज़न है आपका जो पीछे कटिंग होगा ना, वो कट नहीं होगा। और इससे क्या होगा, आप अपनी मनपसंद कोई भी सैंडल हो, जूती हो, वो आप वेयर कर सकते हो। तो है ना बहुत ही अच्छा सोल्यूशन। तो इस तरीके से जब आप यूज़ करोगे ना पैड को, तो आपको अपने सैंडल्स पहनने के लिए मतलब आपको रखना कोई दिक्कत नहीं होगी और आप कभी भी अपने शूज़ को, अपने सैंडल्स को वेयर कर पाओगे। ये छोटे-छोटे हैक्स हैं फ्रेंड्स, बहुत काम आते हैं। तो कैसा लगा ये हैक आपको, आप ज़रूर बताइएगा। और आप इसे अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, चाहो तो चिपका भी सकते हो, पर चिपकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे भी आपका काम हो जाता है। तो ये टिप्स कैसी लगी फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा, बहुत काम की है क्योंकि ये मोस्टली प्रॉब्लम हम सबके साथ होती रहती है नए शूज़ सैंडल को लेकर। उसके बाद फ्रेंड्स चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अक्सर फ्रेंड्स हम क्या करते हैं ना, जब भी किचन वगैरह में रहते हैं या कभी-कभी हमारे फ्रिज में है ना एक अलग से स्मेल आने लगती है, या फिर कभी-कभी आप देखते हो कि जब घी वगैरह आप निकालते हो ना, तो घी निकालने से कभी-कभी एक अलग सी स्मेल होती है जो कई लोगों को बर्दाश्त नहीं होती है। तो उस स्मेल को हटाने के लिए मैं आज आपके लिए बहुत अच्छा एक हैक लेकर आई हूँ। आपको क्या करना है, आपको ले लेना है baking soda. Baking soda friends आप जानते ही हैं, इसमें बहुत अच्छी एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारे लिए बहुत अच्छी होती है। तो इसे आप क्या करिए, जहाँ घी निकाल रहे हैं वहीं पर आप इसको रख दीजिए एक कटोरी में। इससे क्या होगा, जो भी बैड स्मेल आपके घी का आ रहा होगा या कोई भी स्मेल आ रहा होगा ना किचन में, वो बिल्कुल भी नहीं आएगा और आप कंफर्टेबली अपने काम को कर सकते हो और फैमिली के दूसरे मेंबर्स भी इस स्मेल से परेशान नहीं होंगे। तो बहुत अच्छी टिप्स है, आप चाहो तो फ्रिज में रख सकते हो, फ्रिज की भी सारी स्मेल को ये दूर करेगा। तो छोटी सी कटोरी में रख दीजिए, आपका काम आसान हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी नेक्स्ट टिप्स है प्याज को लेके। फ्रेंड्स प्याज हम जब भी लेकर आते हैं ना, इस तरीके के अंकुर उसमें निकल आते हैं। इससे क्या होता है, हमारे सारे प्याज ख़राब हो जाते हैं अगर हम जल्दी यूज़ ना करें। तो मोस्टली हम लोग क्या गलती करते हैं, जब भी प्याज या लहसुन लेकर आते हैं ना, हम लहसुनों को अलग रखते हैं और प्याज को अलग रखते हैं। तो अगर आप मेरी ये टिप्स ट्राई करोगे ना, तो आप देखोगे आपके प्याज में बहुत दिनों तक अंकुर नहीं आएगा और आप इसे थोड़े लंबे समय तक यूज़ कर पाओगे। नहीं तो क्या होगा, ये एक हफ्ते के अंदर ही इसमें से स्प्राउट्स या अंकुर निकल आते हैं और सारे प्याज हमारे ख़राब हो जाते हैं। और प्याज एक ऐसी चीज़ है जो हम थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लाते हैं। तो आप क्या करिए फ्रेंड्स, अगली बार से जब भी आप प्याज रखें ना, उसी के साथ लहसुन को भी रख दें, बल्कि हो सके तो एक आध लहसुन को आप ना तोड़ तोड़ के उसकी जो कलियाँ हैं ना उसको भी रख दें। इससे आप देखेंगे जो आपके प्याज हैं उसमें जो स्प्राउट निकलता था वन वीक के अंदर ना, वो बहुत हद तक लंबे समय तक टिकेगा और आपका प्याज ख़राब नहीं होगा। तो इसी तरीके से मैं रखती हूँ और ये मैं आपको दिखाने के लिए मैं रख बताई थी। आप इस तरीके की टिप्स ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत काम की है और इससे जो हमारे प्याज है ना उसमें स्प्राउट्स भी नहीं आएंगे। तो आपको ये टिप्स कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है। तो अब आपकी जो परेशानी है प्याज में अंकुर निकलने की वो दूर हो जाएगी। तो आप अगली बार से दोनों को एक साथ करके रखिएगा, फिर आप देखिएगा कि आपके जो प्याज हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, आपके पैसे की बचत भी होगी और आप थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में प्याज को लाकर घर पे स्टोर करके रख सकते हो। तो कैसी लगी टिप्स? उसके बाद चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम अपनी नेक्स्ट टिप्स जो है प्याज को लेकर ही। तो फ्रेंड्स प्याज को लेकर तो बहुत सारी टिप्स मैंने शेयर की हुई है, तो आज मैं आपके साथ एक बहुत अच्छी टिप्स शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स जब भी हम प्याज वगैरह यूज़ करते हैं, कभी-कभी हमको आधा प्याज की ज़रूरत पड़ती है और आधा प्याज हमारा बच जाता है। अब इस आधे प्याज को अगर हम ऐसे रख दें ना तो बहुत गंदी सी स्मेल आती है। फ्रिज में भी अगर रख देना तो बहुत गंदी सी स्मेल आती है और वो बिल्कुल भी फ्रेश नहीं रहता है और खाने का तो उससे फिर मन नहीं करता है। तो आज मैं आपके साथ जो टिप्स शेयर करूँगी उससे आपका अगर प्याज बच जाए ना तो आप इस तरीके से जब रखोगे ना तो कोई बैड स्मेल नहीं आएगी, दो से तीन दिन आपका प्याज ऐसे ही रहेगा। तो आप क्या करिए, प्याज को जितना आपको यूज़ करना है आप यूज़ कर लीजिए। उसके बाद जो बचा हुआ पोर्शन है ना फ्रेंड्स, उसमें मैं आपको क्या बताने जा रही हूँ, देखिएगा बहुत अच्छी टिप्स है और आपके घर में ही वो चीज़ अवेलेबल होती है।
आपको करना क्या है फ्रेंड्स, ले लेना है नमक। नॉर्मल नमक जो हम यूज़ करें, कोई सेंधा या काला नमक नहीं। और उस नमक को आपको लेके ना थोड़ा सा इसमें डाल के आपको उंगली से फैला लेना है। और फैलाने के बाद आप क्या करिए, कोई भी टिफ़िन ले लीजिए, कोई कटोरी ले लीजिए, उसमें आप इसको पलट के ढक के रख दीजिए। फ्रिज में भी रखेंगे ना तो भी इसमें कोई भी स्मेल नहीं आएगी और दो से तीन दिन आपका प्याज एकदम ऐसे ही फ्रेश रहेगा, कोई भी स्मेल नहीं आएगा। आप ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल टिप्स है, बहुत काम की टिप्स है। तो कैसी लगी टिप्स फ्रेंड्स, शेयर करके कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स, विंटर्स का सीज़न है और असली अक्सर क्या होता है, जो हमारे पैर होते हैं ना वो सबसे ज़्यादा ठंडे होते हैं। और जब ठंडे पैर होते हैं फ्रेंड्स, तो चाहे बड़े हो चाहे छोटे हो चाहे बुजुर्ग हो, किसी को भी नींद नहीं आती, अनकंफर्टेबल सा लगता है। तो उस सिचुएशन में मैं आपके साथ एक हैक शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है सबके लिए फ्रेंड्स। बच्चों के भी पैर आप देखोगे तो बहुत ठंडे होते हैं, बुजुर्गों के तो रहते ही रहते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक बॉटल कोई पुराना सा ले लेना है जो आप यूज़ कर नहीं करते हो या ख़राब सा हो गया हो, उसमें आपको गर्म पानी अपने अकॉर्डिंग डाल लेना है, ठीक है। और उसके बाद किसी सॉक्स के अंदर उस बॉटल को आपको डाल देना है। उसके बाद आप ना बेड पर आराम से बैठ के या बुजुर्ग जो भी हैं उन्हें आप दे दीजिए और वो अपने पैरों को जब इससे सेकेंगे ना तो आप देखेंगे उनको तुरंत आराम मिलेगा और इतना अच्छा लगता है फ्रेंड्स, रियली बहुत ट्राई एंड टेस्टेड, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। पैर के पैर एकदम गर्म हो जाते हैं और हमारी बिजली की बचत भी होती है और हमारा काम चुटकियों में हो जाता है और इससे फैमिली के बहुत सारे लोग अपने पैरों को कर सकते हैं। तो कैसी लगी ये टिप्स फ्रेंड्स? बहुत अच्छी टिप्स है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इस तरीके से आप जब भी करोगे ना आपको बहुत आराम मिलेगा। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। मिलेंगे कल नई वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye bye and take care.